जो लोक जो लोकोत्तरता की ओर अनुभव करने का ये जो सराव है बुद्धानुस्मृति का आ, आ, उनकी प्रैक्टिस उनकी साधना है। आ, जैसे कि हम जिस परिस्थिति के साथ रहते हैं जिस परिवार में हो मित्र परिवार में हो संघ के सदस्यों के साथ हो या जहाँ कहीं उचित परिस्थिति और वही हमारे संस्कार बनते हैं वही हमारे विचार बनते हैं और हम अगर सकारात्मकता के साथ रहे तो हाँ रहते हैं तो हम भी सकारात्मक बनते हैं। और स्थिर और शांति का अनुभव एकाग्रता का अनुभव और सकारात्मकता का अनुभव आ, हमें आ, स्थिरता देती है सुखदता देती है। और हम अगर ऐसे आ, शांत और सकारात्मक मन में आ, बुद्ध के प्रति आ, बुद्ध के आ, जो चरित्र है उनकी जो आ, जो जिसे बुद्ध की निर्माण काया या बुद्ध के ऐतिहासिक काल में जाकर हम कुछ जो बातें हैं उनके चरित्र की उनके जीवन की तो हमें यह प्रेरणा देती है। और हम जैसे कहते हैं कि हम भी उन राह पर अगर चलना चाहते हैं बुद्ध के जैसे बनना चाहते हैं जैसे कि हम कई बार कहते चले हैं कि बुद्धम शरणम गच्छामि तो बुद्ध के जैसा बनना इसका मतलब जो है कि हम भी बुद्ध के जैसा अगर बनना चाहते हैं तो हमें आ, बुद्धों की बार बार याद करना होता है उनके स्मृतियों के साथ रहना होता है उनकी जीवनी को बार बार उजागर करना होता है। तो इसी से ही आ, हम आ, यह आ, सही मायने में उनके बुद्ध के शिष्य है बुद्ध के उपासक है। तो जैसे कि बुद्ध ही खुद कहते हैं सुपबुद्धो पबुजन्ति सदा गोतमा सावका। सुपबुद्धो पबुजन्ति सदा गोतमा सावका। ये संदिवाचरति च नीचं बुद्धगता सती। ये तं दिवाचरति च नीचं बुद्धगता सती नीचं धम्मगता सती नीचं संघगता सती। बुद्ध धम्म संघ बार बार इन तीन रत्नों के प्रति हम जागरूक रह के बुद्ध के प्रति, सुप्रबुद्ध बुद्ध के प्रति अगर जागरूक रह के हमारी दिनचर्या करते हैं, हम जो भी करते हैं जागृति के साथ और सदाचरण के साथ कर, जैसे बुद्ध की याद करते हुए अगर कर, उनके साथ उनके वैसे सहवास में रह के अगर हम जीवन जीते हैं तो हम ऐसे गौतम के शिष्य है जो सदा जागरूक रहते हुए यही इसी को ही जीवन का ध्यान बनाते हुए सुख और शांति का आनंद लेते हैं। तो यह साधना करने से पहले बुद्ध के प्रति हम उनके जीवन के प्रति सजग होने की कोशिश करते हैं। जैसे कि आ, कई सारे कल्पों से, जन्मों से यह जो हम आ, गौतम की बात कर रहे हैं, जैसे कि बोधि सत्व सुमेध याचना करते हैं महामाया के कि मैं आ, आ, आप के उदर में जन्म लेना चाहता हूँ, क्या आप स्वीकार करेंगे? तो यह जो आ, बात है तो निश्चित ही महामाया ने स्वीकार किया और जन्म दिया Siddharth को। और यह सर्वसामान्य इंसान जैसे जन्म लेते हैं वैसा ही जन्म, लेकिन उनकी जो प्रिपरेशन तैयारियाँ है, एक बोधिसत्व की तैयारी होती है, कई सारे पारामिता को पूरा करके आ, जीवन में जन्म लेते हैं। और दुख नष्ट करने के लिए आ, उनको नहीं देख पाऊँगा। अभी मैं उनके लक्षण को देख पा रहा हूँ कि यह जो Siddharth बालक है तो निश्चित ही सम्यक संबुद्ध बनेंगे। उनको यकीन था, चाहे किसी ब्राह्मण ने कहा होगा कि वह चक्रवर्ती सम्राट बनेंगे, तो इन्हीं को न देखने की आ, उनको उन उसी कारण उनके आँखों से आँसू बह रहे थे। और निश्चित ही जैसे जैसे यह Siddharth आगे बढ़ते गए, उनको ध्यान साधना में बचपन से ही रुचि थी। वह परिवार में रहते हुए तलाशते थे शांति की तलाश, करुणा की तलाश, मैत्री की तलाश, मदद करने की तलाश उनमें थी। और इसी कारण जैसे ही जब व्रत मंगल जो उत्सव है इस खेतों में वह गए जाने के बाद उस उत्सव में शामिल न होते हुए वह बालक Siddharth जामुल के पेड़ के नीचे बैठते हैं और ध्यानस्थ चिंतन करते हैं, देखते हैं खेतों में कैसे चिड़िया उड़ रही है, वह छोटे कीड़े को खा रही है, जमीन से निकल रहे हुए जो नांगरनी से निकल रही हुई जो मशागत से कीड़े हैं, तो सभी हर बातों को वह चिंतन करते हैं। और जैसे वह कोई बीमार आदमी हो या कोई बूढ़ा हो, कोई मृत शरीर जल जो अंत यात्रा देखते हो, तो हर दृश्य के प्रति हम जैसे देखते हैं वैसे Siddharth ने नहीं देखा। वह सत्यता के तौर पर हर घटना को जीवन में देखते हुए और दृढ़ निश्चय के साथ वह गृह त्याग करने का निश्चय करते हैं। इसलिए क्योंकि उन्हें जो संपूर्ण मानव जात है, जो अज्ञान के कारण, मूढ़ता के कारण, द्वेष के कारण, तृष्णाओं के कारण दुख भुगत रही है, तो सही में उसकी सत्यता क्या है, सही में उसके कारण क्या है, आ, उनके उपाय क्या है, तो यह सब चिंतन के लिए उन्हें अलग-अलग गुरुओं से, जैसे कि भारद्वाज के आश्रम में जाके प्रवज्जा लेते हैं, भृगु ऋषि के आश्रम में जाते हैं, आलार कालार के आश्रम में जाते हैं, उदित राम पुस्तक के आश्रम में जाके, हर आश्रम में जा अलग-अलग ध्यान के बारे में हो, समाधि के बारे में हो, शरीर को त्यागन करने वाले कुछ शिक्षा के बारे में हो, तो वह अनुभव लेते हैं। सत्यता की खोज के लिए जब वह देखते हैं कि हमें खुद चिंतन करना होगा, हमें खुद ध्यान करना होगा, जो समाधि के चार चरण आलार कालार के आश्रम में वह सीख लेते हैं, प्राप्त कर लेते हैं, अनुभव करते हैं, तो उनके आगे और क्या खोज है, खुद का संशोधन क्या है, खुद की आंतरिक पीएचडी क्या है, इसीलिए वह उरुवेला में जाते हैं, जहां जिसे हम बोधि वृक्ष कहते हैं, और बोधि वृक्ष के नीचे दृढ़ता के साथ, संकल्पता के साथ बढ़ते हैं कि चाहे मेरे शरीर में जो खून का कतरा है वह सूख जाए या आ, पूरा मांस गल जाए, लेकिन जब तक मुझे संबोधि की प्राप्ति नहीं होती मैं यहाँ से नहीं हटूंगा। यह जो बात है, जैसे बाबा साहब उस संकल्प भूमि में कहते हैं कि जब तक मैं यह पूरे समाज का उद्धार ना कर सकूं, अगर उसमें मैं अपयशी रहूँ तो मैं खुद को गोली मारूँगा। तो यह जो बात, जो संकल्प की जो बात है, तो हमें प्रेरणा देने वाली बात है, क्योंकि हम जो भी करने का तय करते हैं, चाहे मित्र बनने का, मित्र दीक्षा हो या धम्मचारी दीक्षा हो, उसकी प्रतिज्ञाएँ लेना हो या तो हर बात जो है जब तक दृढ़ता के साथ, संकल्पता के साथ हम उसमें नहीं जोड़ते, जैसे कि दर्शन मार्ग जो सम्यक दृष्टि देखते हैं तो उसमें संपल सम्यक संकल्प जब तक नहीं मिलाते तो वह कृति में नहीं ढाल सकते हम। तो वैसी ही बात Siddharth जब बोधि वृक्ष के लिए तय करते हैं तो पूरे प्रयास के लिए उनकी जो शक्ति है, आ, पूरे एकाग्रता के साथ, पूरे लगन के साथ लगती है। और उस बोधि वृक्ष के नीचे जैसे कि मा, मारों का आक्रमण शुरू होता है और उनके विचार जो है, विचार और वितर्क जो है, तो उनको पहली अवस्था में उसके ऊपर कार्य करने की कोशिश करते हैं पूरे शक्ति के साथ। और वहाँ एकांतवास के कारण सरलता से, सहजता से उन पे वह प्राप्ति करके दूसरी अवस्था में पहुँचते हैं, जहाँ उस अवस्था में एकाग्रता भी है और स्थिरता भी है। एकाग्रता में जहाँ कोई भी निवरण ना हो, निवरण से परे वह समाचित्तता और जागरूकता का अभ्यास वह करते हैं। तीसरी अवस्था में पूरी तरह संतुलितता, समाचित्तता, जागरूकता, सभी सत्वों के प्रति मैत्री, मैत्री का भाव, कल्याण का भाव। और चौथी अवस्था में वह उसमें समाचित्तता में पवित्रता का सहयोग करके और भी जागरूकता बढ़ाते हैं। और चित्त एकाग्र जब होता है, पवित्र चित्त जो निर्दोष है, जो निष्कलंक है, जो कलह रहित है और जो सुकुमोल है, ऐसे चित्त में वह चिंतन की जो गहराई है एकाग्रता के साथ वह कर सके। और जिस सत्य की खोज के लिए वो बाहर निकले हैं, जिस समाधान के लिए, जिस दुख के कारण और उसके ऊपर का उपाय जो है, और चौथे सप्ताह में वह जो समस्या है, संसार में जो दुख है, उन दुख के प्रति जो बाहर निकलने का जो मार्ग है, तो चिंतन में वह तल्लीन होके, एकाग्र होके पूरी तरह संबोधि का प्रकाश पाते हैं। कई सारे मारों को विजय प्राप्त करके जो चित्त है, शुद्ध निष्कलंक चित्त, जैसे कि बुद्ध कहते हैं कि वारिजो वा थलो खितो ओक मोकति उभत्ति परि फदंती द चित्तम मारधेयो पहातवे। जैसी मछली जल में होती है, समुंदर में होती है, और उसे अगर स्थल पे बाहर निकाला तो वह तड़पती है फिर से पानी में जाने के लिए। चित्त भी इंसान का वैसा ही होता है, वह शुद्ध होता है और आ, मार अगर उसमें बंधन में फंसता है तो वह बाहर निकलने के लिए तड़पता है। और वैसे शुद्ध निष्कलंक चित्त में ही चिंतन जो है, आ, सच्ची एकाग्रता और एकरूपता के साथ, दृढ़ता के साथ आगे बढ़ता है, जो Siddharth ने किया है। और उन बोधि वृक्ष के नीचे जैसे ही अज्ञान नष्ट होता है और संबोधि का प्रकाश जो है, वह प्रकाश वह पाके अंधकार दूर होता है और ध्यानस्थ वज्रासन में वह वज्रासन के नीचे संबोधि का सुख कई लगातार सप्ताह तक वह उस चिंतन में लगे रहने के बाद दूसरा सप्ताह वह अनिमेष लोचन जिसे कहते हैं, बोधि वृक्ष को देखकर जिन बोधि वृक्ष ने छाया दी है, उनके छत्र छाया के नीचे बुद्धत्व की प्राप्ति की है, उनके प्रति कृतज्ञता का भाव, उनके प्रति आंखों से देखना, ऐसा कहते हैं कि अनिमिष लोचन जो आंख है, न पत, आंखों की जो पल के न हिलाते हुए एक टक देखकर ऐसा कि कृत्यों का भाव समर्पित करते हैं, जिन्होंने जिनके साक्ष्य, जिस धरती के साक्ष्य बैठे हुए दृढ़ता के साथ ध्यान की शुरुआत की है और जिन छाया, जिन बोधिवृक्ष की छत्र छाया में बैठ के साधना की है। और तीसरे सप्ताह में चंक्रमण करके आगे पीछे चल के चिंतन आगे बढ़ता है और चौथे सप्ताह में रत्नघर, जहां पे प्रतीत्य समुत्पाद का चिंतन बुद्ध ने किया। यह ऐसी जगह, ऐसा विषय जिस विषय से सभी विषयों की शुरुआत होती है, सभी धर्मों के चिंतन की शुरुआत होती है। जैसे कि हर चीज, हर विषय, हर बात कारण से निर्माण होती है, बिगर कारण से कुछ नहीं। जैसे सांख्य तत्व ज्ञान में यह बात Siddharth सीखते हैं, लेकिन उन्हें खोज थी कि जो कारण से जिस बात घटित होती है, कारण को ढूंढना और उसके परिणाम को समझना। तो इस चिंतन को जारी रख के पांचवें सप्ताह में बरगद के पेड़ के नीचे बैठ के बुद्ध जो है चिंतन को आगे बढ़ाते हैं और जहां उनको ब्राह्मण के साथ मुलाकात होती और वहां खास ऐसी बात जो घटित होती जो परंपरा से चली आ रही, जैसे कि ईश्वर सभी सृष्टि का नियंत्रण करता है, धारण करता है, लेकिन बुद्ध ऐसे बताते हैं उनके मार्ग पे चलते बिना हम आगे नहीं जा सकते। तुम्हें ही किचंग आ तप अख तारो तथागतो। तथागत तो केवल मार्ग बताने वाले हैं और प्रयास तो तुम्हें ही करना है, हमें ही करना है। और इसी कारण जैसे कि उस बरगद के पेड़ के नीचे ब्राह्मण को बुद्ध बताते हैं कि जन्म से कोई ब्राह्मण नहीं होता है। न जच्छा वसुलो होती, न जच्चा होती बामनो। कमुनो वसुला होती, कमुना होती बामनो। कर्म से ही ब्राह्मण होता है, जन्म से नहीं। जो परंपरा चली आ रही थी ब्राह्मणवाद की, उसे छेद कर दिया है। कोई जन्म से श्रेष्ठ नहीं होता है, तो कर्म से, कर्म नियम हम जब धर्म नियम की ओर लेते बढ़ाते हैं, प्रयास करते हैं, तो हमारा ऊर्ध्वगामी प्रयास शुरू होता है। और इसी कारण यह जो बात है बहुत महत्वपूर्ण ऐसी बात जहाँ बुद्ध गया में, जहाँ बुद्ध महाविहार टेम्पल के सामने पत्थर पे लिखा है कि जन्म से कोई ब्राह्मण नहीं होता है। यही बात है जो हमें प्रेरणा देती है कि हम हर इंसान बुद्ध के जैसे बन सकते हैं। हम भी चाहे संसारी क्यों न हो, चाहे परिवार में हो या कोई काम धंधे नौकरी करने वाले हो, हर इंसान बुद्ध के जैसे बन सकता है कर्म के द्वारा। और इसी कारण हम जब बुद्धानुस्मृति करते हैं और उनसे हम बुद्ध के सवास में जाने की कोशिश करते हैं और बार बार यह संकल्प लेते हैं कि बुद्धम शरणम गच्छामि, मैं भी बुद्ध के जैसा बनना चाहता हूँ, बनूँगा, कोशिश करूँगा हर समय जितनी हो सके, जितनी शक्ति लगा सके, पूरे वीर्य को हम स्मृति संप्रजन्य के साथ इकट्ठा करके पूरी शक्ति अगर साधना में लगाते हैं तो हमारा भी चित्त शुद्ध, परिशुद्ध, एक रूप समाचित्तता और उसमें सकारात्मकता हम बुद्ध जैसे निर्माण कर सकते हैं। और इसीलिए हम यह बुद्धानुस्मृति करते हैं, इसीलिए हम ये साधना करते हैं। और जब छठे सप्ताह में बुद्ध जब जहाँ मूसलाधार वर्षा हुई ऐसी जगह बैठे ध्यानस्थ और बारिश चल रही है, हवाएँ बह रही है, लेकिन बुद्ध शांति से बैठे हैं अपने चिंतन और साधना के लिए। और वहाँ मुचलिंद नाम का जो नागराज है उनको संरक्षण देता है। वहाँ जो कुदरत के साथ जो उनका सवास है, जैसे हम देखते हैं उनसे जन्म से लेके बुद्धत्व की प्राप्ति से लेके या हर जगह वह कुदरत के निसर्ग के सवास में रहते हैं। और पूरा जो संरक्षण जो है, सहारा जो है Siddharth को निसर्ग का है। और उसके बाद छठे सप्ताह के बाद सातवां जो सप्ताह है जिसे कहते हैं कि राजरतन, वहाँ उस वृक्ष के नीचे जहाँ पे दो व्यापारी उनको मिलते हैं जिनका नाम है भल्लिक और तपस्सु। और वह वैसे ही अचानक वहाँ आते हैं, बुद्ध को मिलते हैं, उनको अच्छा लगता है उनके सवास में रह के, और वहाँ मधुपिंड का भोजन बुद्ध को देते, संबोधि के बाद का पहला भोजन जो बुद्ध ने ग्रहण किया। और जैसे कि हमें पता है कि सुजाता ने उन्हें खीर दी है, उन्हें शक्ति मिली है, शक्ति से वह साधना किया है। और जो आ, उनको जो कुशाग्रास दे आ, हर दिन आ, आ, शीतल ऐसी नरम ऐसी स्वास्थ्य ने दी हुई आ, जो आसन जिसे कहते गवत जो है घा, तो उससे वह हर बार मदद मिली है। तो उन सभी के प्रति कृतज्ञ होके संबोधि के बाद उनको मिलते हैं, उनको आ, कुछ शिक्षाएँ भी देते हैं, लेकिन तब तक दीक्षा जो है, जैसे हम कहते हैं पाँच परिव्राजक को पहली बार धम्म की देशना दे के, उसके बाद दीक्षा दे के, उसके बाद संघ का निर्माण करके, जिसे हम जिन बुद्धों को हम सम्यक संबुद्ध कहते हैं, तो ऐसे सम्यक संबुद्ध भगवान जिन्होंने सभी तृष्णाओं का त्याग किया है, अरहंत जो आश्रव का जिन्होंने अंत किया है, सभी देशों का, सभी क्लेशों का, ऐसे आश्रव क्षय, काम आश्रव, भव आश्रव, अविद्याश्रव, अलग अलग आश्रव निवारण की अवस्था और सकारात्मकता के विकास की अवस्था, जहाँ प्रज्ञा हो, जहाँ मैत्री हो, करुणा हो, उपेक्षा हो, ये जो बुद्धत्व के गुण है, जो परिपूर्ण बुद्धत्व के अवस्था में हुए है, हमारे मन के भीतर, हमारे चित्त में बीज रूप में वह है, क्योंकि हमारा चित्त स्वभावता शुद्ध है। मछली के तरह, तड़पती हुई मछली की तरह वह जो क्लेशों से, कामों से मुक्त होना चाहते हैं। और आ, आ, ऐसे सम्मा संबुद्ध जो विद्याचरण से पूर्ण है, परिपूर्ण है, ज्ञान और आचरण आचरण से एक रूप है, आ, आ, और जो ज्ञान बौद्धिकता से लिया है उसको आचरण में ढाला है, इसी कारण जिस उनको हम विद्याचरण ऐसे सम्यक संबुद्ध अरहंत लो सुगतो लोकविदु, जिन्होंने ऐसी सदगति पाली है जहाँ से वह फिर से जन्म मरण के चक्र में वापस नहीं आ सकते। ऐसे सुगत और लोगों के रहस्य जानने वाले लोकविदु अनुत्तरो उत्तरोत्तर प्रगति आगे बढ़ते जाने वाले ऐसे सर्वश्रेष्ठ बुद्धों को हम बुद्धानुस्मृति के द्वारा हम जानने की कोशिश करते हैं। देव और मनुष्य के शास्त्र जो बुद्ध है, आ, आ, उन जो आ, हर दुखितों को दिलासा देते हैं, हर इंसान के दुख को राह बताते हैं, सुख का, शांति का, अमृत पद का जो शांति देने वाला अमतम पदम। तो यह जो बात है बुद्ध बताते हैं, तो हम जो देव और मनुष्य के शास्ता सभी को, चाहे यक्ष हो किन्नर हो, सभी को मदद करते हैं दुख से मुक्त होने के लिए। और इसी कारण हम भी बुद्ध जैसे बन सकते हैं। अत्ता ही अत्तनो नाथो, कोई नाथो पयोसिया अत्तनाव सुदंतेन नाथम लभाति दुर्लभम। हमारे भीतर छिपे हुए बुद्ध बीज जो है उसे हम फुला सकते हैं। हम ही हमारे नाथ है, हम ही हमारे स्वामी है। हम ऐसे विकसित हमारा चित्त कर सकते हैं जो मनुष्य को मिली हुई यह देन है। हर कोई बुद्धत्व प्राप्त नहीं कर सकता। कई सारे प्राणी इस जगत में है और इस जीवन में संघर्षरत है, पेट भरने के लिए एक के ऊपर एक निर्भर है। एक को दूसरा खाता है, उसको दूसरा खाने वाला मिलता है, दूसरा मारने वाला मिलता है। पूरा संघर्ष जीवन का इसमें ही खा, भोजन में या जीवन जीने में जाता है। लेकिन मनुष्य ऐसा है, मनुष्य केवल भोजन उतना ही नहीं है, जैसे कि शुभानुपस विहरंत इंद्रियेषु असंगुतं भोजनम ही अमत्र तु कुशितम हीन वीरयन तवे पसहते मारो वातो रुखंच दुब्बलम। जो काम भोगों में उस ऐसे जीवन में रत है जिनकी इंद्रिय उनके काबू में नहीं है, इंद्रिय इधर उधर घूमती है इधर उधर, और जो आलस्य है, सुस्त है, कोई भी प्रेरणाएँ नहीं है उस मार्ग पर चलने के लिए, ऐसे उद्योग हीन, ऐसे अगर ऐसे रहने वाला इंसान है उसे मार वैसा ही गिराता है जैसे वायु दुर्बल ऐसे वृक्ष को अब हम देख रहे हैं अभी, तो वैसे ही हम गिर सकते हैं। तो बार बार खड़े होना है, हमारे शक्ति को पहचानना है, हमारे भीतर के बुद्ध बीजों को देखना, समझना और हमारी आंतरिक शक्ति को पहचानना, यही साधना का उद्देश्य है। और हम भी साधना के द्वारा हमारे आंतरिक शक्ति को पहचान के, बुद्ध को समझ के, बुद्धानुस्मृति करके उनके राह पर बार बार चलते, गिरते चलते, राह से अगर भटकते भी हो तो फिर से राह पे आके बार बार अगर प्रयास करते हैं, बार बार अगर बुद्धानुस्मृति करते हैं, तो हम निश्चित ही इसी जीवन, मनुष्य जीवन को, जो दुर्लभ ऐसा मनुष्य जीवन है, जो किच्छो बुद्धानुपादो ऐसी बात है, बुद्ध निर्माण होना कठिन ऐसी बात है, किच्छो मनुष्य पटी लाभ हो, मनुष्य का जन्म दुर्लभ हो ऐसी बात है। और इस दुर्लभ ऐसे मनुष्य जीवन को इस राह पर लगाते हैं बुद्ध की ओर हम जाने के लिए। हमारा चित्त, हमारे कदम, हमारा मन जहाँ बुद्ध निर्माण हो, भीतर से हम प्रयास करते हैं। ये आंतरिक प्रयास है, अंतर मन से शुरू होने वाला प्रवास है। और तभी हम हमारे नी, हमारे अंदर जो अचेतन ऐसा मन है उसे इस साधना के द्वारा फुलाते हैं, विकसित करते हैं और लोकोत्तरता की ओर बढ़ाते हैं। तो साधना के लिए सभी को शुभेच्छाएं देते हुए यहाँ मैं रुकता हूँ।